आप देख रहे हैं पॉइंट ओफ यू और जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेम में हमारे दोनों गेस्ट भी नजर आ रहे हैं मैं फिर भी तारूफ करवा देती हूँ हमें जी जॉइन किया है इंडिया से करणनल दानवीर सिंग ने जो के डिफैंस आनलिस्ट भी है और एक भ बदला लेते हैं करणनल साब से के यहां भी हम उसी तरह के चोड़ते हैं उनके उपर जो खूब चिलाते हैं और खूब शोर मचाते हैं तो अच्छा है उससे जरा एक्टिव रहता है इंसान और मज़ा आता है और हमें जी पाकिस्तान से जॉइन किया है कमर्चीमा साब ने कमर्चीमा साब को सब लोग जाते हैं जियो पॉलिटिकल आनलिस्ट हैं इसके लावा इंडियन टीवी पे पाकिसान टीवी पे सब जगा नजर आते हैं और चीमा साब भी मैं जरूर कहूंगी कि एक बहतरीन इनसान है और बहुत दफ़ा चीमा साब कोई शो होता है और उसक आज हम थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए करेंगे कि बहुत दफ़ा हो गया कि हमने ये कर दिया आपने वो कर दिया हम उससे थोड़ी से आगे बढ़के बात करते हैं और मैं करनल सब आप से स्टार्ट लेना चाहूंगी कि एक फौजी के तौर पे आप क्या समझते हैं अगर आगे और हमारी प्रोग्रेस एक जगा रुक गई है चाहे आप माने या ना माने लेकिन दोनों कंट्रीज एक दूसरे के अंदर इतना जाथा इंटरफेर करती है के जिसकी वजह से एक फ्रोग्रेस हमें रुकी हुई नजर आती है जो योरोपियन कंट्रीज में हमें ऐसा जाए लगता चलिए मतलग की प्रोग्राम हमें ख्याली पुलाओ बनाने वाला है तो चलो फिर ख्याली पुलाओ बनाते हैं और अगर इस ताइप से होता कि हम दोनों बड़े अच्छे हमसाई की तरह रह रह रहे होते तो इसमें तो कोई दो राई नहीं है मतलग कोई में इंटरनल सिच्वेशन से डील कर रहे हैं लाकों क्रोडों अर्गों खर्गों रुपया जो है दिफार पे बरबाद हो रहा है और इंसानी कीमपी जाने जा रही है और अजेंडा सेट करने के लिए दोनों तरफ से सोसाइटी को रेडिकलाइज करने में पूरा जोड कभी रीजन के नाम पे कभी कभी उलाके के रुप और अच्य दोगाने चल रही हैं चिनकी चल रही है और आम आदमी मर तो ठीक कहें रहे हैं वियू हो लेकिन असक्राज निकला जा सकता है इस को एड़ा करेंगे लेकिन पहर्ले मैं चीमा साब तरफ चलती ह。 सब हम पे नियुकर बैट डिख करो यहां सब्सक्राइब होते हैं कि नहीं तो साफ मुकर जाते तो आपको में उस चीज को पिक करके और उस गलती को अपनी सुधारना चाहिए बजाए इसके के हम साफ मना कर दें चाहे वो हमारी माइनौरिटीज की बात करते हैं चाहे वो हमारे डिफेंस सिस्टम की बात करते हैं या हमारी पॉलिटिकल जो भी हमारी पार्टीज आजकल हैं उनकी बात करते हैं लेकिन हम काम है कि हम आपर करें लेकंधिन फिर भी कहीं दिल में पहल आता है कि ने यह बात पोई थीक हिए तो उस चीज संच को लेकर इसा करना चाहिए हमने अपनी तो लेकिन उससे हमारी कंट्री बेतर होगी ना सर वो तो चले आप दिल में कहती हूं चीवा साथ और मैं चीवा साम ने बड़ी लंबी फैक किया सौरी चीवा साथ लेकिन फिर भी हां मुझे बताइए कि उस चीज को ठीक करना चाहिए या नहीं देखें जिनके शो में हम गय मुझे ऐसे लगता है कि 50-100 मीडिया स्टेशन के इलावा बहुत बड़ा इंडिया है और पाकिस्तान में 60-70 मीडिया के इलावा बहुत बड़ा पाकिस्तान है वह इंडिया और वह पाकिस्तान जब तक बात नहीं करेंगे मामलात ठीक्ष्ण हों तो हमें उस मीडिया यह से विश्य साइकल है ना हम उस विश्य साइकल के अंदर और कुछ लोग ऐसे हैं जो उस विश्य साइकल का फायदा उता आरहे हैं उसके बैनेफिशली है वह चाहता हूं जो वोिस्टलेस है और आप भी उस से चाहिए बात करना चाहें जो वोईसलेस है सो इस चीज़ को छोड़ गए कि इससे बाइर भी एक दुनीय एंग्जिस्ट करती है, वो बड़ी छोटी दुनीया है. और जो बात करना चाहते हैं और मेरा ख्याल है कि उन थोड़ बड़े थोड़े लोगों के जिनको आवाज मिलती है और बहुत जादा लोग जिनको आवाज मिलती है तो एक तो यह चैलेंज हो गए दूसरा मैं एक चीज़ समझना हूँ हो इनडीयन मीडिया के हवाले से यहां हो जो पाकिस्तान मेरा ख्याला बहुत जादा मिश कुनसेप्शन हैं पाकिस्तान के बारे के जी वो स्टाय वीडियो बनाने वाथ क ότι चैना है कि इंडिया में पाकिस्तान के बारे क्या रियालिटिन M.I. मैं इसका बात करना चाहता बिल्कुल एक जो है वो एक ऐसे दुनिया जहां पर हर चीज फोज करती है ऐसे नहीं है अदारे है अपना काम करते हैं हाँ कोई अदारा आप कर जाता है किसी चीज में तो इसके ओपर भी बात की जाए सो मैं समझता हूं कि बात की जा सकती है और इटरनेट जो प्लाटफॉर सोचल मीडिया, ये भी तो कुनेक्ट करता हमें, आए इन पे बात कहें, अगर चांद एक लोगों ने हमें होस्टेज बना लिया, तो बात तो की जा सकती है, बिल्कुल सीक, करनल साब बिल्कुल जैसे चीमा साब ने बात की, आपको लगता है कि मीडिया दोनों तरफ का जो मी की टेंशन को हम कम कर सकें, या कमस्दम एक दूसरे की बात को अंडिस्टैंड कर सकें, अगर आपस में बाच्चीत नहीं थी जब इतनी जादा, तो हमें नहीं पता लगता था कि उस साइट पे भारत क्या सोच रहा है, या कोई इंडियन क्या हमारे बारे में सोच रहा है, अनना ही नको फटाता है क्या हमारे हाँ हर तरह के लोग हैं, बहुछ से लोग ऐसे जогे बहुत ही मत्भरत से बात करेंगे, लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी है जो भारत के लिए अच्ची अलफा इस्सवाल करेंगे, तो आपको लगता है मीडिया का खास रोल है, खास इमप पाकिस्तानी जो अवाम है या पब्लिक है वो कैसी है इंफेक्ट मेरा यह अपीनियन है कि अगर यह जो फौजी जो टेलिविजन पर आते हैं डाट इंगूर्स मी और मेरे खाल से यह सही नुमाइंदगी नहीं करते क्योंकि इतने साल नौकरी करके आये होते हैं और इनके जह हुआ है तो मेरे खाल से उन में किसमें का जो जमीन के क्रकेंशन का का एक आभा इसा मेरा माननाँ सिवाए आप को इस ज्यादा नहीं होजाए तब तक और लिचे करते हुआ और दी होते उनको ज्यादा असलियत का मालूम नहीं होता वो एक बावल में रहने वाले लोग हैं तो उनसे वो एक्जैक्ट आपको पेरामीटर्स अब मेरे को आठ साल हो गए टेलिविजन के अंदर यह डिबेट करते हुए और और आठी साल हो गए मेरे को सिविल में मज़ा लेते हुए तो मेरा यह अंदरस्टैंडिंग है कि जो आम लोग है जो पrut पुलिक है वो वह वैसे यह नहीं सोचती जैसे मैं सोचता हूँ और यहां तक पॉलिक का सवाल है वो यह टेलिविजन डिबेट को ज्यादा संजीदा त्रभ भी नहीं लेती है ये आज की तरीख की में हिंदूस्तान की बाद बता रहा हूँ। पहले की बाद जिसके अंदर एक तरफ हम होते हैं और बले बले लाला चगदे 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 चल रहा होता है कहां समझ में किसी को कुछ नहीं आ रहा हुता है लेक अगर स्क्रीन तूट के बार निकल आए तो एक दूसरे को पता है किस पीचे पेड़ो चपेड़ी हो जाए तो बस यह एक इंटर्टेंब्मेंट है बहुत अच्छा टाइम पास हो जाता है आदे घंटा और अपना चलो वही फिर दिन खतम हो गया फिर अगले दिन सब पूल जाते फिर शाम होती है फिर देखते हैं कहां पर सरकस चला हुआ है तो उदर सरकस देखने लग जाते हैं या कुछ और त जाते हैं खिल खिलाते हैं और हलना शेरी मचती है बले-ले होती है फिर अगला दिन आ जाता है तो आम जो लोग न जो नौर्मल सिटिजन जो है वह अलग तरीके देखता है वह इस चीज को देखता है नहीं इस तरीके यह मेरे को जब ऐसास हुआ जब मैं दुबाई तीन- मझझे से बाते होती हैं, तो मैसूस होता है यार यार यह अलग कहानी अईसे नहीं है। ऑड़ी रिस्पेक्टफुली वह टृट करते हैं जब उनको पता लगते हैं कि आप इंडिया से हैं, तो वह बड़ा रिस्पेक्टफुली आप से वर्ताव करते हैं और अच्छा है मतलब की या उनके रेस्टोरों में चले जाए या या कुछ हो तो एक मुक्तलिफ वो है और अगर आप पाकिस्तानी जो इंडियन के साथ जब इंट्रेक्ट करते हैं तो वहां भी बहुत अच्छी तरीके से इंट्रेक्शन होता है तो वह इस दर्यालिटी लेक्ट जो चीमा साथ कह रहे हैं कि जब अन हर्ट इंडिया जो है या अन हर्ट पाकिस्तान है जब यही तो सारा जगडा है अगर फीपल टू पीपल कांटेक्शन हो जाएगा तो मसला खत्म हो जाएगा तो अब थोड़ी सी मैं तन्स बात करूंगा मसला खत्म हो गया तो असलियत पर सवाल आजयेगा रियालिटी सवाल आजएगा आपकी जो पकड voltar निकल गई हम्ने जो पक़की रख की तिरे Els शर जाएगी तो जो थी किसमें और रोह जाए गर्मार की वह नहाए नहीं पहने देख कैसे होगा तो फिर वो कैसे होगा है और यह तिंज आने आपका हवाला लिया वही चीज हमारे यह दाख आगि यहां पर अमनों मान हो जाएगा पाकिस्तानी उन्हें वी प्रोग्राम डाई है कि पाकिस्तान की बहां इसलिए होती ए क्योंकि वह हिंदु-Muslim वाला खेल है और कोई खेल नहीं है अगर आप पाटिस्तान से दोस्ती कर लेंगे तो मतलब कि हिदु-Muslim इशु खतम हो गया और दोस्ती करना कोई मुश्किल काम नहीं है जो हमारे जो फ्रेंड्स हैं वो तो दुनिया वर के मुसल्मान है एक कुज़ने के घरों में आना जाना बैठना तो मैं यह आपको बताने की कोशिछ तरहा तो नीचे लेवल कर नहीं है लेकिन अगर बड़े प्रमाने पर यह गर अगर वोल गया तो जो सियासत दान है जो हमारी तरफ जो सियासत हैं वो खत्रे में आ जाएगी लोगों के और पिर से दुकान बंद हो जाएगी तो सारा ख बिल्कुल ठीक चीमा साभ आपने बात सुनी लेकिन साथ ही मैं इससे पहले कि आपका कमेंट लूँ मैं ये कहूंगी कि तल्ख बात भी होनी चाहिए अगर कोई हमारी कमजोरी या दूसरे की कमजोरी नहीं बताएंगे तो फिर उसके उपर काम कैसे होगा तो आपके कहल से तल्ख बात होती है पाकिस्तान में तो बड़ी तल्ख बात होती है मुझे बताएंगे ना कौन थी दुनिया की ऑपोजिशन इस तरह मिलिटरी स्टाबलिश्मेंट को अटैक करती है जिसने पंद्रा साल दैशत गर्दी की जंग में आठ से नौ जार जुवान शहीद करा द तो सुन रहे हैं ना भाई यह तो मैं तो समझे तो बहुत होती है मैं तो इंडिया में कहूंगा इंडिया के वजीर्याद्रम जो है नरेंदर मोदी साहब वो तो मीडिया को निफ्टी नहीं कराते हैं इंटर्व्यू ने देते वो तो और बड़ा मैनेजड इंटर्व्यू तो होती है भारत में भी तर होती है निरेंदर मोधि के बारे में पाकिस्तान में भी उती है लेकिन पाकिस्तान में त्यूकि प्रॉब्लम यह है। कि सबस्क्राइब ऑर सारा कुछ कर रही है। बहुत का एक पैरामेटर उसके तहत रहके काम करती है जब political elite यह कहेगी जिए हमसे फाटा नहीं संबाला चाहरा जब political elite यह कहेगी जिए फाटा जो है वो उसको उन्हींट साल में कौई constitutional शेप नहीं दी और वहाँ पे lawlessness है वो को फोज का काम तो नहीं है जब लॉइन जब फॉज आती है तो वो पाकिस्तान का एक आर्टिकल है टू पॉर्टी फाइव किदर किदर फॉज को लेके आपका सिवल अपरेटिस है नहीं है और आप टार्गट करेंगे फॉज को फॉज तो फिर जब उनको पता है कि भाई इसे नैशनल सेक्योरिटी का इश्यू है अर्दू करोना वाइरस क्या इसे नैशनल सेक्योरिटी इस्यू अगर मुल्क के अंदर करनों साब पाकिस्तान में अगर हजारों लोग मरने शुरू हो जाएं तो मुझे यह बताए हमने य फोड़ी और तरीके से फॉज को बील किया जाता है तो मेरा ख्याल है कि फॉज भी इसे मुल के इंट्रेस्ट को प्रटेक्ट कर रही है और जो आप बात कर रही है ना कि जो सख्त बात बरदाश्ट करनी चाहिए वो काम भी करते हैं सख्त बाते भी परदाश्ट कर रही है तो भारत में मैं समझता हूँ कि वहां पे भी जो लीडर्शिप है मुझे ऐसे लगता है कि निरंदर मोवड़ी साब ऐसे प्रायम मिनिस्टर की डिसन्ले सेंट टू मीडिया एट और वो तो इंट्र्वियू नेगते हैं, तो पाकिस्तान की प्रायम मिनिस्टर को तो मीडिया रोल देता है, बड़े-बड़ सख्छ सवाल करता है और ओपोजिशन को भी, तो मेरा खङला है कि सक् बातें बहुत होती हैं लेकर कोई एंटि स्टेट नहीं होना चाहिए एक ट्रॉम्प ने एंटि स्टेट काम की है तो सारा अमरीका उसके खलाब खड़ा हो गया लेकर एक होती है हम एक चोटी आखरी बात कर लो पाकिस्टान में दो दो दोर चीज़ों को मेरा हम् cell Amish हमें समझ नहीं है Congress हकूमत होती है रिहासत को हिस्थना मरी जबाइए वोट लें यह जो रियासत होती है भूपॉये वह रियासत को तक्स करें झाले रियासत को हमला करें MARY । تو जाहरी बात है कि सारे कड़े होगरु है, तो सारे खड़े हो गए कुछ वि dull कर दृट ₟ झीञिवित है को बत करेंगे तो जल्द जरूरिन के काम को क्रिटिसाइज किया जाता है एकर वώνड मीडिया करें या को कोई भी करें' तो उस पे हम उन्हें defend कर रहे होते हैं चाहे वो गलती हो हमारी हुकुमत की फिर भी और जहां तक आप इंटर्विई की बात कर रहे हैं तो हमारे प्राइम मिनिस्टर हो चाहे इंडिया के हो अपने मर्जी के अपने पसंड के जर्नलिस्ट अपने पसंद के एंकर को ही इंटर्व्यू देते हैं और वो इंटर्व्यू आप भी जानते हैं कौन सा एंकर गया है अगर हम इमरान खान साब को देख लें जो के उनसे सक्त बात कर सकता हो या उनसे उटा टेड़ा सवाल कर सकता हो रौफ कलासरा नहीं सलीम किसी का नाम बताने तालत हुसेन जिसको इन्होंने आले दिया हो लेकिन अपनी पसंद के इंटरव्यू यहाँ भी चलते हैं और अपनी पसंद के इंटर्व्यू आप बह avi चलते है जी कर्.णल सब बिलकुल आप जो आप कह रहे हैं वो बिलकुल कह रहे हैं मैं CHEEMA साब की दो बाते में इनका जवाब देता हूँ इन्होंने पुला नरेंद्र मोदी जो है स्टेज मैनेजड इनका मतलब यही था इसमें कोई शक नहीं है यह बहुत बड़ी कमी है नरेंद्र मोदी की कि हो इंटर्व्यू जो है इंटर्व्यू कहूं कि आप प्रेस कॉनफरेंस नहीं करते हैं इसकी बहुत लोगों ने मदम्मत करी है और गुड़ दिमोकरेसी दी हैड़ अपड़ स्टेट हैस तो कम पॉवर्ड यह से वह बात नहीं करते हैं मेरे खाल से जस तरीके से उनको करन और नरिंदर मोधी कोई मेरे रिष्टेदार भी नहीं लग रहे हैं जो कि मैं उसको इस चीज में डिपेंट करूँ है इसमें कोई इशू नहीं है बिल्कुल भी अब जहां तक कमर चीबा साब का पाकिस्तान की वाज के बारे में इन्होंने बात तो मैं कमर चीबा की बात से पूरी बात में सहमत हूं कि सलाव आजाएं कि डिडी दल का हमला हो जाएं कहीं लॉइन और शूट ज्यादा थकड़ा हो जाएं वग्यरा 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 वहां को तलब कर लिया जाता है अंडर एट्टू स्विल अपाल्टी बिल्कुल हमारे यहां भी चाहें लिव ज खूख लंपाल्टी झाली यहां को तलब हो जोग्यरा वग्यर झाली प।ल कर लिए्ना-ब।ूल